So well hello guys welcome back to my channel. Hope आप सब लोग अच्छे होंगे, मैं भी अच्छी हूँ। तो आज की वीडियो में सी टेट की तरफ से एक पब्लिक नोटिस आया है जिसमें एडमिट कार्ड से रिलेटेड इन्फॉर्मेशन आई है। तो हम उस पब्लिक नोटिस को पढ़ेंगे। तो जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि जो सी टेट का एग्जामिनेशन है वो जो अब अगस्त आने वाला है, उस अगस्त में 20 अगस्त को संडे को रखा गया है कि सी टेट का एग्ज़ाम होगा। और इस बार एक और नई चीज़ ये है कि पिछले दो बार से जो एग्ज़ाम है वो आपका ऑनलाइन हो रहा था, कंप्यूटर पे हो रहा था, बट इस बार जो आपका एग्ज़ाम है वो ओ एम आर शीट पे होगा, जैसा आपका पहले कोरोना से पहले होता था। सिमिलरली आपका ओ एम आर शीट पे वैसे ही पेपर आपका होगा इस बार से। इस बार से तो पता नहीं, बट हाँ इस बार आपका ऑफलाइन पेपर होगा और ट्वेंटी अगस्त को सी टेट का आपका एग्ज़ाम है। तो उससे रिलेटेड एक अपडेट आई है तो वो हम देख लेते हैं। तो यहाँ पे Pre admit card आया है, आप देख सकते हैं। जैसे ही मैंने सी टेट डाला है ना, तो ये एक लिंक आ गई है, ये लिंक, इस लिंक में आप यहाँ पे देख सकते हैं C TET admit card, but हम डायरेक्टली लिंक से देखते हैं। तो आपको लिंक पे क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पे क्लिक करेंगे, क्लिक करने के बाद इस तरीके का डिस्प्ले आएगा और यहाँ पे आप देखेंगे कि आपके पास पब्लिक नोटिस आया है जो कि आ, आज का ही है। तो इस पर हम क्लिक करेंगे, डाउनलोड पे करेंगे। डाउनलोड करने के बाद इस पीडीएफ को हम ओपन कर लेंगे। ओपन करते आप देखोगे हिंदी इंग्लिश दोनों में लिखा है, तो मैं इंग्लिश में पढ़ती हूँ और उसको आपके लिए ट्रांसलेट कर देती हूँ। तो इसमें क्या बोला है, इसमें बोला है कि जो सी टेट का जो टेस्ट है, जो आपका एग्जामिनेशन है, जिसकी जो एप्लीकेशन प्रोसेस है वो 27 से लेकर 26 मई तक चली थी, ठीक है, मतलब एक महीने एग्जामिनेशन चला था, वो जो है वो 28 2023 संडे को ऑफलाइन मोड में कंडक्ट होगा। और जो आपका एडमिट कार्ड है एप्लीकेंट्स का, जिसके अंदर आपकी जो एग्जामिनेशन किस सिटी में होगा, एग्जामिनेशन का सेंटर क्या है, वो सब चीज़ लिखा होगा, वो आपको H T T P C TET dot nic मतलब सी टेट की वेबसाइट पे मिलेगा, ठीक है। इसमें बोला गया है कि एप्लीकेंट्स जो भी हैं, जो सी टेट का एग्ज़ाम के लिए अप्लाई किया है उन्होंने, या फिर जो सी टेट का एग्ज़ाम देने जा रहे हैं, वो जो भी एप्लीकेंट्स हैं उनको क्या करना है, अपना एग्जामिनेशन सिटी जो है वो सेलेक्ट करना है एज़ पर ऑनलाइन एग्जामिनेशन। जैसे आप ऑनलाइन एग्जामिनेशन देने जाते थे तो आप सिटी सेलेक्ट करते हैं ना कि आप राजस्थान में पेपर चाहते हो, यूपी में चाहते हो, दिल्ली में चाहते हो, मुंबई में चाहते हो, जिस स्टेट में आप चाहते हो ऐसे ही आपको ये सेलेक्ट करना है। बट मतलब सेलेक्ट करना होता था पहले, बट अब क्या हो गया है, अब आपका जो पेपर है वो ऑफलाइन मोड पे होगा। तो जो एग्जामिनेशन सिटीज़ है वो अवेलेबिलिटी के हिसाब से चेंज होगी, ठीक है। क्योंकि जब ऑनलाइन पेपर होता था ना तो आपका पेपर कम से कम एक हफ़्ता चलता था। इनफैक्ट लास्ट टाइम जो सी टेट का एग्ज़ाम हुआ था वो भी लंबा चला था। उससे पहले 2021 में जो एग्ज़ाम हुआ था वो भी दिसंबर से जनवरी तक चला था। तो सी टेट का एग्ज़ाम जो है वो थोड़ा लंबा चला है जो कंप्यूटर वाले हुए हैं। बट अब आपका ओ एम आर शीट पे है, तो इसलिए ये आपका सिर्फ एक दिन का पेपर है ओ एम आर शीट में, इसलिए अभी सिर्फ 20 तारीख को पेपर होगा, संडे को एक दिन होगा। जो भी सी टेट का पेपर है सिर्फ एक ही दिन होगा, क्योंकि ओ एम आर पे हो रहा है। तो इसलिए अब क्या होगा ना, आपको जैसे ऑनलाइन में आप करते थे ना, वो करने की ज़रूरत नहीं है। अब ऑफलाइन मोड में पेपर है तो आपको क्या करना है, अपनी सिटीज़, अपनी मतलब सिटीज़ जो है वो आपको प्रोवाइड कर दी जाएंगी जैसे जैसे जो भी अवेलेबिलिटी होगी उसके अकॉर्डिंग। इसीलिए district of the present address given by the applicant, तो जो आपने ऑनलाइन फॉर्म भरा है उसमें जो आपने अपना एड्रेस डाला है ना, उसी के नियरेस्ट आपको एग्जामिनेशन सेंटर मिलेगा, ठीक है। उसी के नियरेस्ट आपको जो है वो आपका सेंटर मिलेगा। Any request for changing of city will not be, अगर आप बोलोगे कि भाई हमारे लिए सिटी चेंज कर दो तो वो ऐसा नहीं हो पाएगा। तो देखो मैं आपको समराइज़ करके बताती हूँ। आपका जो CTET का एग्ज़ाम है ट्वेंटी अगस्त को है, ऑफलाइन मोड पे है। जब ऑनलाइन एग्ज़ाम होता था तो आपका पेपर एक हफ़्ता चलता था, एक हफ़्ता दस दिन चलता था, पंद्रह दिन भी चला है, ठीक है। बट अब क्या है, आपका सिर्फ एक दिन पेपर होगा। तो एक दिन होगा तो इसमें बोला है कि आप जैसे जो भी सेंटर अवेलेबल होंगे आपको वो सेंटर प्रोवाइड कर दिए जाएंगे। अब सेंटर मिलेंगे कैसे? आपने जो अपना एड्रेस डाला है ना फॉर्म फिल करते समय, जैसे फॉर एग्जांपल मैं हूँ, मैं दिल्ली में रहती हूँ, तो मैंने अपना एड्रेस दिल्ली का डाल दिया कि ये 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 जगह और दिल्ली, तो मेरा सेंटर दिल्ली में ही आएगा, ठीक है। अगर कोई इंसान है और दिल्ली में जो मेरा, जैसे फॉर एग्जांपल मैं रहती हूँ, लेट सपोज़ मैं रहती हूँ मायापुरी, तो मायापुरी के आसपास ही मेरा सेंटर पड़ेगा क्योंकि ये मेरा एड्रेस है। इसमें यही चीज़ लिखी है साफ साफ। और इसमें बोला है कि अगर आपको जो सिटी मिल जाएगी उसी सिटी में आपको एग्ज़ाम देना पड़ेगा, आप चेंज नहीं करवा सकते। लेट सपोज मैं दिल्ली में रहती हूँ, अब मुझे मिल गया यूपी मिल गया, तो मुझे जाना ही पड़ेगा। मैं ऐसे नहीं बोल सकती कि भाई मैं दिल्ली में रहती हूँ तो दिल्ली दो, ठीक है। वैसे जहाँ तक इन्होंने बोला है अपने आसपास की सिटीज़ ही मिलेगी, ओके, जैसा आपने एड्रेस भरा है उसके अकॉर्डिंग। अब यहाँ पे बोला है CTET का जो एडमिट कार्ड है वो 18 तारीख को आएगा, तो 18 अगस्त को CTET का एडमिट कार्ड आएगा और 20 अगस्त को आपका पेपर है। इसका मतलब जो आपका एडमिट कार्ड है वो आपका दो दिन पहले आएगा और इस एडमिट कार्ड में आपका टाइम ऑफ एग्जामिनेशन, डे और आपका जो प्लेस ऑफ एग्जामिनेशन है और भी आपका पेपर वन, पेपर टू और जो भी इंफॉर्मेशन है वो सब चीज़ रहती है आपके जो एडमिट कार्ड होता है। तो एडमिट कार्ड जो है वो आपका CTET की ऑफिशियल साइट पे मिलेगा 18 तारीख को। और अभी आपका ये पब्लिक नोटिस आया है Pre admit card से रिलेटेड, ओके। उसके तो अभी फ़िलहाल ये इन्फॉर्मेशन है। इसके अलावा हम और देख लेते हैं। तो और यहाँ पे बस यही लिखा है कि पब्लिक नोटिस है, ये तो ऑफलाइन एग्ज़ाम है जो कि पेन पेपर होगा, ओ एम आर बेस्ड, तो इसमें ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। यहाँ पे देखो Pre admit card types एक ये इन्फॉर्मेशन दी है जिससे आपको पता लग जाए कि भाई हाँ 18 तारीख को आपका एडमिट कार्ड आ जाएगा। तो आप लोग 18 तारीख को अपना एडमिट कार्ड डाउनलोड कर लीजिएगा। और अगर आपको ये पीडीएफ चाहिए तो आप डायरेक्टली भी ले सकते हैं यहाँ से, नहीं तो आपको डिस्क्रिप्शन में टेलीग्राम का लिंक मिलेगा। उस Telegram link पे आप क्लिक करने के बाद आपको हमारा टेलीग्राम आ जाएगा study point के नाम से, तो वहाँ पे ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी। वहाँ से ही आप पीडीएफ देख सकते हैं, पढ़ सकते हैं। और अपने माइंड में याद रखना कि 18 को आपको अपना एडमिट कार्ड निकाल लेना है। अगर आपके माइंड में याद नहीं रहता है तो आप हमारे चैनल से कनेक्ट हो सकते हैं, ये चीज़ मैं भी रिकॉल आपको करवा दूंगी। और एडमिट कार्ड कैसे निकालना है, क्या प्रोसेस है, क्या है क्या नहीं है, वो सब चीज़ आपको उसी वीडियो में दिखेगी, ठीक है। तो एडमिट कार्ड आने दो, उसके बाद आपके पास वीडियो भी आ जाएगी। कोई डाउट हो CTET से रिलेटेड, आपको लग रहा हो कि CTET के लिए बेस्ट बुक कौन सी है, क्योंकि मैंने अपना CTET दे दिया है। CTET में मैंने फ़र्स्ट अटैम्प्ट में वन ज़ीरो फाइव मार्क्स स्कोर किए थे जनरल कैटेगरी से, एंड मैंने कोई कोचिंग भी नहीं ली थी, मैंने बस पंद्रह से बीस दिन पढ़ा था और मैंने अपने टीचिंग कोर्स के सेकेंड ईयर में ही अपना CTET दे दिया था, इसी वजह से मैं कम पढ़ पाई थी। तो अगर आपको कुछ भी पूछना हो मुझसे तो आप पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में CTET की तैयारी के बारे में, कुछ क्वेश्चन हो, कोई आपको क्वेरी हो, कोई डाउट हो, कुछ भी आपको एडमिट कार्ड कैसा आएगा, कुछ भी आपको हो तो आप पूछ सकते हैं। जितना हो पाएगा मैं ट्राई करूँगी आपको रिप्लाई करने का। वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। Thank you so much.